इस वीडियो में हम बात करने वाले प्रोक्सी सेटिंग्स के भारे में हमारे ट्विटर के अंतर तो यह प्रोक्सी सेटिंग्स रहती क्या है और यहाँ पर यह प्रोक्सी सेटिंग्स करती क्या है ट्विटर के अंदर यह भी आपको बताऊंगा तेकि प्रोक्सी जो होती है य यह जो होती है configure करती है आपके network को request को and यहाँ पर जो है आप इसको enable कर सकते हैं आप देखिए proxy आपको मिलती कहाँ पर है proxy आप जब Google पर search करेंगे तो आपको धेरो सारी proxy मिल जाएगे होस्ट करने के लिए हाँ पर add करिए एंद फिर आप उसको run कर सकते हैं ठीक है यहाँ पर enter a port number तो यह एक अलग option हो गया पर यहाँ पर डाल कर आप इसको host कर सकते हैं इससे क्या होगा कि ऐसा होता है कि अगर हमें कभी internet हो गया हमारा run नहीं करता है तो इससे हम उसको run कर सकते ह हैं easily तो यह ट्विटर के अंदर proxy settings यह होती है आप जब अपनी settings में जाएंगे first page पर ही आपको यह proxy settings यहाँ पर नीचे मिल जाती है ठीक है additional resources के नीचे तो यह रहती है proxy settings हमारे Twitter के अंदर अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा